जय हिंद दोस्त, नमस्कार। आपका हमारे यूट्यूब चैनल Sandhya Gyan में स्वागत है। हमारा सात वीडियो हो गया है, ठीक है, जो कि आपको परीक्षा दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। तो अभी तक आपने नहीं देखा है तो जाकर प्लेलिस्ट में देख लीजिए, हमारा आठवां वीडियो है, ठीक है। चलिए आज का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो बताइए कि क्लच कवर डैश डैश से बोल्ट के द्वारा कसा होता है, फ्लाईव्हील या कार व्हील या इंजन ब्लॉक या क्लच डिस्क। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, फ्लाई व्हील से बोल्ट के द्वारा कसा होता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। दूसरा बताइए कि निम्नलिखित में से क्या इंजन तथा शेष ट्रांसमिशन सिस्टम के मध्य एंगेजमेंट तथा डिसएंगेजमेंट का जो आपका निर्बाध साधन प्रदान करता है। तो आपके ऑप्शन है क्लच या गियर बॉक्स या प्रोपेलर शाफ्ट या फिर डिफरेंशियल। तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, क्लच, ठीक है। क्लच ही है जो इंजन तथा शेष ट्रांसमिशन सिस्टम के मध्य एंगेजमेंट तथा डिसएंगेजमेंट का निर्बाध साधन प्रदान करता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि क्लच द्वारा पारेषित किया जा सकने वाला टार्क डैश डैश पर निर्भर करता है। आपके ऑप्शन है घर्षण गुणांक या स्प्रिंग फोर्स या संपर्क सतह या फिर उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, ठीक है। यानी कि क्लच द्वारा पारेषित किया जा सकने वाला टार्क उपरोक्त सभी पर निर्भर करता है, यानी घर्षण गुणांक, स्प्रिंग फोर्स और संपर्क सतह। ओके, चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि मैकेनिकल ट्रांसमिशन निम्न क्लास का हो सकता है। आपके ऑप्शन है कि क्लच गियर बॉक्स तथा लाइव एक्सल ट्रांसमिशन, या बी ऑप्शन है कि क्लच गियर बॉक्स तथा डेड एक्सल ट्रांसमिशन, या सी ऑप्शन है कि क्लच गियर बॉक्स तथा एक्सल रहित ट्रांसमिशन, या डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका डी ऑप्शन, ठीक है, यानी कि उपरोक्त सभी, ठीक है, यानी उपरोक्त सभी सही है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि ऑटोमोबाइल्स में किस प्रकार के गियर बॉक्स का उपयोग किया जाता है। आपके ऑप्शन है कि स्लाइड मैश गियर बॉक्स या कांस्टेंट मैश गियर बॉक्स, या सी ऑप्शन है सिंक्रोमैश गियर बॉक्स, या डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी कि स्लाइड मैश गियर बॉक्स भी होते हैं और कांस्टेंट मैश गियर बॉक्स भी होते हैं और सिंक्रोमैश गियर बॉक्स होते हैं, ठीक है, तीनों का उपयोग किया जाता है, इसलिए उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर।
तो बताइए कि फोर व्हील ड्राइव व्हीकल में डिफरेंशियल डैश डैश पर होता है। आपके ऑप्शन है कि फ्रंट व्हील व्हील्स या फिर रियर व्हील्स या फिर फ्रंट और रियल दोनों व्हील्स या फिर फ्रंट या रियल किसी भी व्हील पर। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि फ्रंट और री-, रियल दोनों व्हील्स पर, ठीक है, होता है डिफरेंशियल। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि डिफरेंशियल यूनिट में डैश डैश होते हैं या होता है, तो एक बेवेल पिनियन या दो बेवेल पिनियन या तीन बेवेल पिनियन या चार बेवेल पिनियन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, यानी कि डिफरेंशियल यूनिट में दो बेवेल पिनियन होते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि निम्नलिखित में से क्या हायर पेयर है, टर्निंग पेयर या फिर स्क्रू पेयर या फिर बेल्ट एवं पुल्ली या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, बेल्ट एवं पुल्ली हायर पेयर है, ठीक है। चलिए आगे बताइए कि सिंगल गियर ट्रेन के लिए वेग अनुपात निम्न में से किसका अनुपात होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, यानी कि ड्रिवन शाफ्ट की गति तथा ड्राइविंग शाफ्ट की गति का होता है, ठीक है, ड्रिवन शाफ्ट की गति तथा ड्राइविंग शाफ्ट की गति का अनुपात होता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि सिंगल गियर ट्रेन में आइडियल गियर्स की संख्या विषम यानी कि ऑड है, तो ड्रिवन गियर की संख्या, गियर की गति तो क्या होगी कि मतलब ड्राइविंग गियर के समान होगी या ड्राइविंग गियर के विपरीत या ड्राइविंग गियर पर मौजूद दांतों की संख्या पर निर्भर करेगी या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, यानी कि ड्राइविंग गियर के समान होगी, ठीक है। स्पिंड सिंबल सिंपल गियर ट्रेन में आइडियल गियर की संख्या विषम यानी कि ऑड है, तो ड्रिवन गियर्स की संख्या की गति ड्राइविंग गियर गति के समान होगी, ठीक है। बताइए कि दो समांतर तथा समतलीय शाफ्ट को कनेक्टेड करने के लिए निम्नलिखित में से किस प्रकार के गियर बॉक्स का उपयोग किया जाता है। तो स्पर गियर बॉक्स या बेबेज गियर बॉक्स या स्पाइरल गियर बॉक्स या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा स्पर गियर बॉक्स, ठीक है, यानी कि दो समान दो समांतर तथा समतलीय शाफ्ट को कनेक्ट करने के लिए स्पर गियर्स का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि निम्नलिखित में से किस प्रकार के गियर ट्रेन में पहला गियर और अंतिम गियर्स को एक्सियल होते हैं। तो सिंपल गियर ट्रेन या फिर कंपाउंड गियर ट्रेन या फिर रिवर्स गियर ट्रेन या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि रिवर्टेड गियर ट्रेन, ठीक है।
चलिए आगे देखते हैं। यहाँ आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। बताइए कि ट्रांसफ़र केस गियर बॉक्स के तुरंत बाद डैश डैश में स्थित होता है, तो फ्रंट व्हील ड्राइव में या फिर रियर व्हील ड्राइव में या फोर व्हील ड्राइव में या उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, यानी कि फोर व्हील ड्राइव, यानी कि ट्रांसफ़र केस गियर बॉक्स के तुरंत बाद फोर व्हील ड्राइव में स्थित होता है, ठीक है। चलिए आगे बताइए कि निम्नलिखित में से क्या रिकूपरेशन टाइप हीट एक्सचेंजर का उदाहरण नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, यानी chemical factory. Okay, chemical factory का उदाहरण नहीं है, बाकी सब उदाहरण है कि ऑटोमोबाइल, रेडिएटर और कंडेंसर या हवाई जहाज का ऑयल हीटर, ठीक है, लेकिन केमिकल फैक्ट्री उदाहरण नहीं है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। बताइए कि डिस्क क्लच में जो क्लच डिस्क डैश डैश के रूप में कार्य करती है, तो ड्राइविंग मेंबर या फिर ड्रिवेन मेंबर या न्यूट्रल मेंबर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ड्रिवेन मेंबर, यानी कि डिस्क क्लच में क्लच डिस्क ड्रिवेन मेंबर के रूप में कार्य करता है, ठीक है। चलिए आगे बताइए कि निम्न कंपार्टमेंट में से किस एक को छोड़कर शेष सभी वाल्व ऑपरेटिंग मैकेनिज्म का निर्माण करते हैं? Push rod, rocker arm, valve seat या फोर्क, या मतलब इसमें से क्या होगा? तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, यानी कि फोर्क। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अभी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इंजन शाफ्ट को गियर बॉक्स से कनेक्ट करने के लिए निम्नलिखित में से मशीन मेंबर का उपयोग, मतलब किस मशीन मेंबर का उपयोग किया जाता है? तो आपके ऑप्शन दिए हैं कि डिफरेंशियल या क्लच या फ्लाईव्हील या प्रोपेलर शाफ्ट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा clutch. Okay, clutch is the right answer, यानी कि इंजन शाफ्ट को गियर बॉक्स से कनेक्ट करने के लिए क्लच का उपयोग किया जाता है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि इनमें से किस प्रकार के क्लच पेडल की ज़रूरत नहीं होती है? सिंगल प्लेट या मल्टी प्लेट या सेंट्रीफ्यूगल या कोन? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सेंट्रीफ्यूगल। ओके, सेंट्रीफ्यूगल की ज़रूरत नहीं पड़ती, बाकी तीनों की ज़रूरत पड़ती है, सिंगल प्लेट की, मल्टी प्लेट की और कोन के भी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि वाल्व तब खुलता है जब कैम पर कैम लोब डैश डैश उठाता है, यानी कि बेयरिंग, पिस्टन या फिर वाल्व लिफ्टर या वाल्व सीट। तो इसका सही आंसर बताइए क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा वाल्व लिफ्टर, ठीक है, वाल्व लिफ्टर उठाता है, ठीक है, यानी कि वाल्व तब खुलता है जब कैम पर कैम लोब वाल्व लिफ्टर उठाता है। ओके, यानी कि सी is the right answer. चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि इंजन इनलेट वाल्व का आकार, इंजन इनलेट वाल्व का आकार एग्जॉस्ट वाल्व के समान होता है, या फिर एग्जॉस्ट वाल्व से छोटा होता है, या एग्जॉस्ट वाल्व से बड़ा होता है, या एग्जॉस्ट वाल्व के आकार पर निर्भर नहीं करता। तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, सॉरी बी यानी कि दूसरा सही हो जाएगा, नहीं यानी कि वाल्व एग्जॉस्ट वाल्व से छोटा होता है, यानी कि इंजन इनलेट वाल्व का आकार एग्जॉस्ट वाल्व से छोटा होता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि वाल्व क्लियरेंस का उद्देश्य होता है कि वाल्व को फैलने देना, या फिर वाल्व की गाइड में स्लाइडिंग होने देना, या फिर सुनिश्चित करना कि वाल्व पूर्ण रूप से बंद होता है, या सुनिश्चित करना कि क्रैंक शाफ्ट घूमने के लिए स्वतंत्र है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका नंबर सी, ठीक है, C is the right answer, यानी कि वाल्व क्लियरेंस का उद्देश्य है कि सुनिश्चित करना कि वाल्व पूर्ण रूप से बंद होता है। ओके, चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि इंजन की मेन गैलरी में एक रिलीफ वाल्व फिट किया जाता है। ओके, तो इस वाल्व का उद्देश्य क्या होता है? तो मतलब उच्चतम आयल प्रेशर को सीमित करना, या आयल गर्म होने पर खुलना, और यदि गैलरी अवरुद्ध हो जाए तब सप्लाई करना, या बेयरिंग में आयल का प्रवाह होने से रोकना। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, उच्चतम आयल प्रेशर को सीमित रखना, ठीक है, इसीलिए रिलीफ वाल्व को फिट किया जाता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि निम्नलिखित निम्न में से किस वाहन में सामान्य रूप से चार व्हील ड्राइव होती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका जीप, मतलब जीप, ठीक है, जीप में समान रूप से चार व्हील ड्राइव होते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि लीफ स्प्रिंग डैश डैश के द्वारा झटकों को अवशोषित करता है, तो वेंडिंग या ट्विन ट्विस्टिंग या फिर कंप्रेशन या फिर टेंशन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, ठीक है, वेंडिंग, यानी कि लीफ स्प्रिंग वेंडिंग के झटकों को सहता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि इनमें से इंडिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम है, तो आपके ऑप्शन है कि विशबोर्न आर्म सिस्टम, या फिर ट्रेनिंग लिंकेज सिस्टम, या फिर सी ऑप्शन है कि स्लाइडिंग पिलर सिस्टम, या डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उपरोक्त सभी, ठीक है, यानी कि विशबोन आर्म सिस्टम और ट्रेनिंग, ट्रेलिंग लिंक सिस्टम या स्लाइडिंग पिलर सिस्टम, ठीक है, तीनों है। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद जय भारत। हाँ, एक like subscribe and share, okay. इससे आगे का क्वेश्चन कल आपको दिया जाएगा, ठीक है, जो पच्चीस से लेकर पचास तक रहेगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।